मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के संदर्भ में हम सियासी चर्चा करने के लिए हम मौजूद हैं और हमारे साथ हैं प्रख्यात पत्रकार डॉक्टर अर्पण जैन अविचल। नमस्कार, स्वागत है आपका।
नमस्कार।
230 विधानसभा में दो सौ, दो हज़ार पाँच सौ चौंतीस प्रत्याशी उम्मीदवार चुनाव लड़ रहे हैं और दो हज़ार पाँच सौ चौंतीस उम्मीदवारों के भाग का फैसला तीन तारीख को होना है। हम अलग-अलग तरह से आपसे बातचीत करना चाहेंगे और आपसे जानना चाहेंगे कि मालवा निमाड़ अंचल की छियासठ जो विधानसभाएं हैं उन पर विस्तार से आप बताएं कि क्या आकलन है अभी।
बिल्कुल जी, बहुत बहुत धन्यवाद। सबसे पहले हम बात करें मालवा निमाड़ की, तो मालवा निमाड़ मध्य प्रदेश के भाग्य का विधाता होता है। वो चाहे कांग्रेस की सरकार रही हो, चाहे भारतीय जनता पार्टी की जब भी सरकार रही हो, मालवा निमाड़ की छाछठ विधानसभाएं लगातार ये तय करती है कि मध्य प्रदेश में किसकी सरकार बनेगी, क्योंकि मालवा निमाड़ में छाछठ विधानसभाओं में से बीस विधानसभाएं आदिवासियों के लिए आरक्षित हैं। इंदौर ज़िले की बात करें, हम इंदौर से ही शुरुआत करें, इंदौर में बैठे हैं तो इंदौर ज़िले में लगभग लगभग पाँच से छः सीटें जो हैं वो भारतीय जनता पार्टी के खाते में जा रही है। लगातार ये दिखता आ रहा है, रुझान भी है और मतदान का प्रतिशत बढ़ा भी है। पाँच नंबर विधानसभा इंदौर पाँच की बात करें तो जहाँ पे मुस्लिम बाहुल्य इलाका है, उस इलाके में भी मतदान का प्रतिशत बढ़ा है, तो वो संभावना ये जताता है कि कांग्रेस के खाते में वो सीट जाएगी, क्योंकि इस समय भारतीय जनता पार्टी केवल दो बड़े मुद्दों पर चुनाव लड़ी थी, एक तो लाडली बहना और दूसरा हिंदुत्व सनातन का मुद्दा। हर छोटे चुनाव में भी सनातन का मुद्दा आ ही जाता है, गाए बगाए आप उसे कितना भी रोकें, पर सियासत का ऊँट जो है वो इस समय सनातन के साथ किस करवट पर बैठा है ये तो तीन तारीख को मालूम पड़ेगा। आज हम जितना हम सोच पा रहे हैं, जितना हम देख पा रहे हैं, जितना हम ग्राउंड आकलन कर पा रहे हैं, उस हिसाब से इंदौर एक जो हॉट सीट रही है, पूरे देश की हॉट सीट रही है, देश की निगाहें उस पर थी, क्योंकि उस पर भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय चुनावी मैदान में थे, सामने संजय शुक्ला थे। कहते हैं पानी की तरह पैसा भी बहाया है, बहुत वादे भी करे हैं, संजय शुक्ला का कोरोना का काल भी था, पर कैलाश विजयवर्गीय भारतीय जनता पार्टी के एक रणनीतिकार, कुशल रणनीतिकार रहे हैं। मालवा निमाड़ की सीटों पर उनका बहुत प्रभाव भी रहा है, तो वो अपनी सीट संभवतः जीत ही जाएंगे, क्योंकि जिस तरह मतदाताओं का रुझान मतदान के बाद नज़र आ रहा है।
इस डॉक्टर साहब, शुक्ला जी का भी बड़ा अच्छा अपना काम रहा है, ऐसा तो कह सकते हैं हम लोग कि
शुक्ला जी का आपका आपका कहना भी सही है कि शुक्ला जी ने काम तो किया है वहाँ पर। पाँच सालों में जब वो विधायक रहे तो पाँच सालों में पंद्रह महीने की सरकार उन्हें मिली थी कमलनाथ जी की। बावजूद इसके जो मतदाता है वो कैलाश विजयवर्गीय के इन्फ्लुएंस में ज़्यादा आया है एक नंबर विधानसभा क्षेत्र में।
क्योंकि कैलाश जी को मैं वैसे जो बता ही रहा था कि भारतीय जनता पार्टी के चुनावी रणनीतिकार भी हैं, कैलाश जी चुनाव मैनेजमेंट के सारे गुर जानते हैं। शुक्ला जी वहाँ पर कमज़ोर साबित हुए, पूरे चुनाव के दौरान भी वो बयानबाजी जरूर करते रहे।
चलिए हम इस बात को नहीं करते क्योंकि कौन पीछे है और कौन आगे है।
हाँ,
मैं टोटल इंदौर संभाग की सैंतीस सीटें हैं आपके यहाँ, उस पर आपसे चाहूँगा कि उस पर आपके क्या
सैंतीस और
वो बाकी तो उज्जैन संभाग की हैं।
उनतीस जो है वो उज्जैन संभाग की है। हम इंदौर उज्जैन संभाग दोनों को मिलाकर ही ज़्यादातर मालवा निमाड़ काउंट करते हैं छाछठ विधानसभा में। इंदौर संभाग में भारतीय जनता पार्टी का की तरफ रुझान ज़्यादा है मतदाताओं का। जैसे धार जिले में देखा जाए तो धार जिले में पाँच सीट जो है पांच विधानसभा में, तो उसमें से चार तो लगभग लगभग कांग्रेस ही जीतेगी, क्योंकि कांग्रेस के उम्मीदवार बहुत मजबूती से चुनाव जीत लड़े हैं वहाँ पर। उसके बाद बड़वानी है या आदिवासी बेल्ट में हम जाएं तो अलीराजपुर से शुरुआत करते हैं। अलीराजपुर ज़िले में दो सीटें हैं, जोबट और अलीराजपुर, दोनों ही जगह पे वेस्ता पटेल परिवार के दोनों उम्मीदवार हैं। एक तरफ महेश पटेल है, दूसरी तरफ कांग्रेस से महेश पटेल हैं और मुकेश पटेल हैं। जोबट विधानसभा में पूर्व मंत्री भी रही हैं, विधायक कांग्रेस से भाजपा में आई, फिर चुनाव भी जीती, उपचुनाव सुलोचना रावत, उनके बेटे विशाल रावत मैदान में है, तो वहाँ भी कांग्रेस जीतती नज़र आ रही है। और हम अलीराजपुर की बात करें तो अलीराजपुर पहले भारतीय जनता पार्टी के हाथ में गया था, फिर नागर सिंह के को हराकर मुकेश पटेल विधायक बने थे। मुकेश पटेल ने बहुत अच्छा काम भी करा अलीराजपुर में, तो उसका फ़ायदा उन्हें इस चुनाव में मिला मिलेगा भी। पर कह नहीं सकते कि लाडली बहना का जो मतदान का प्रतिशत है वो किस करवट लेके जाएगा इस चुनाव के रुख को, क्योंकि गेम चेंजर योजना भारतीय जनता पार्टी की लाडली बहना रही है।
मैं बात आपकी बात से सहमत हूँ कि छियासठ विधानसभा पर आपका आकलन भी ठीक है, मगर बागी प्रत्याशी भी हमारे यहाँ खड़े हुए हैं और वो बड़ा आंक बिगाड़ रहे हैं पूरे आंकड़े को।
हाँ, केवल इंदौर की अगर मैं बात करूं, हाँ, इंदौर जिले में इंदौर जिले में महू भी है और देपालपुर भी है, दोनों को आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते।
महू की बात करिए ना।
जो देपालपुर में उम्मीदवार हैं राजेंद्र चौधरी, वो भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार मनोज पटेल का नुकसान भी करेंगे और वो नुकसान विशाल का भी कर सकते हैं, क्योंकि वो सनातन के मुद्दे पर, स्थानीय के मुद्दे पर वहाँ पर चुनाव लड़ रहे हैं। जो उन्होंने अपने चुनावी घोषणा पत्र में और जो काम करे हैं, पुराना उनका जो रिकॉर्ड रहा है वो हिंदुत्ववादी छवि का रहा है। और देपालपुर बड़ा गांव की एक मतलब कह सकते हैं तासीर रही है कि वो हमेशा रोटी को पलट देते हैं। एक बार कोई दूसरी पार्टी का विधायक, एक बार कोई दूसरी पार्टी का विधायक, तो इस बार उन्हें तीसरे विकल्प के रूप में एक बहुत अच्छा उम्मीदवार नजर आया है।
कि महाकौशल कमलनाथ जी अगर वहाँ पर कमज़ोर होते हैं महाकौशल से, तो उनकी राजनीति पे बहुत ज़्यादा असर पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा?
बिल्कुल सही बात है, ये तो वैसे ही बात हो गई जैसे कैलाश विजयवर्गीय इंदौर में हार जाए या इंदौर से कमज़ोर हो जाए, तो भारतीय जनता पार्टी की मालवा निमाड़ की राजनीति को हम अगर ऐसे आकलन करेंगे तो निश्चित तौर पर बहुत कमज़ोर हो जाएगी। वैसे ही कमलनाथ जी अगर महाकौशल से कहीं डिफिट होते हैं, कहीं उनको कमज़ोरी मिलती है या कहीं कुछ सीटें कम आती है, तो निश्चित तौर पर कांग्रेस की आगे की रणनीतियों पे जो, क्योंकि छः महीने बाद ही लोकसभा चुनाव है और आगे भी कांग्रेस को बहुत कमज़ोरी साबित होगी, बहुत तकलीफ साबित होगी और साथ में कमलनाथ जी का जो पॉलिटिकल करियर है वो भी कहीं ना कहीं दाव पे लगा कि आप अपना ही गढ़ नहीं जीत पा रहे हैं तो आगे आपसे पूरे प्रदेश की क्या उम्मीद करेंगे।
नहीं, बात आपकी बिल्कुल ठीक है। आपका कहना है कि वहाँ से कांग्रेस बढ़त में रहेगी, ठीक है।
हाँ।
मैं और बातचीत करता हूँ आपसे, इसी तरह की एक बातचीत है ग्वालियर चंबल की, जहाँ चौथी विधानसभाएं हैं और ग्वालियर चंबल में सिंधिया जी और नरेंद्र सिंह तोमर दो लोग बड़े लीडर हैं जो वहाँ से चुनाव लड़, वैसे तो सभी लड़ रहे हैं, गोविंद सिंह जी भी लड़ रहे हैं, लेकिन एक राष्ट्रीय लीडर की अगर हम बात करें तो दो बड़े लीडर वहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं।
हाँ।
तो स्वाभाविक बात है कि इतना बड़ा चुनाव में उनकी क्या भूमिकाएं रही हैं और उनके साथ साथ में वहाँ की स्थिति क्या है।
हिंदी की एक कहावत है जो 2018 के चुनाव तक ये सही साबित होती थी ग्वालियर चंबल के बारे में, वो कहावत ये है कि दो सांड की लड़ाई में बागड़ का नुकसान होता है। एक तरफ कांग्रेस में जब ज्योतिरादित्य सिंधिया थे तो ज्योतिरादित्य सिंधिया और दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी से नरेंद्र सिंह तोमर थे। इस बार के चुनाव में ये समीकरण बदला है, पर पर मेरा थोड़ा सा ध्यान देना चाहूँगा कि ज्योतिरादित्य सिंधिया जरूर भारतीय जनता पार्टी के खेमे में आ चुके हैं, पर नरेंद्र सिंह तोमर को वहां से बहुत संकटों का सामना दिल्ली से करना पड़ा है, क्योंकि उनके विरुद्ध जो वहां पर प्रचार करने वाली शक्तियों में न केवल कांग्रेस थी बल्कि जो किसान आंदोलन के लोग थे, किसान आंदोलन से प्रभावित और पीड़ित लोग थे, वो भी नरेंद्र सिंह तोमर के खिलाफ काम कर रहे थे। तो इसलिए ग्वालियर चंबल में अगर हम देखने जाएंगे तो नरेंद्र सिंह तोमर के प्रभाव को कम करने का पूरा के पूरा प्रयास किया गया है।
ठीक कह रहे हैं। एक बात और आपसे करूंगा, चूंकि बगल में बुंदेलखंड लगा हुआ है और बुंदेलखंड की 26 सीटें हैं और बुंदेलखंड में बसपा गोंडवाना का भी गठबंधन हुआ, इधर समाजवादी पार्टी में भी बहुत चार तीन सभाएं अखिलेश जी ने ली, बसपा में खुद भी उनके लीडर वहां काम करते रहे, खुद मायावती का भी उधर ध्यान था, तो बुंदेलखंड की क्या स्थिति रहेगी वो आप बताएं डॉक्टर साहब।
बुंदेलखंड जो है वो सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है अवध से। इस समय पूरे देश भर में ही रामलला का मंदिर निर्माण का माहौल बना हुआ था और इसका प्रभाव निश्चित तौर पर बुंदेलखंड पे पड़ा भी है, बहुत ज़्यादा पड़ा है। बुंदेलखंड की जिन सीटों की आप बात कर रहे हैं उन सभी सीटों में अधिकांश सीटों पर जो अवध का प्रभाव बढ़ने से भारतीय जनता पार्टी को ये फ़ायदा मिलेगा। कांग्रेस वहाँ पर डिफीट होगी। पहले भी बुंदेलखंड हमेशा से भारतीय जनता पार्टी को लगातार फ़ायदा देता रहा है, पिछले चुनाव में तो दिया ही है और इस समय ज़्यादा देगा क्योंकि जनवरी में रामलला के मंदिर का लोकार्पण उद्घाटन होना है, उसका तैयारी पूरी चल रही है और वही पूरा माहौल, सनातन का जो माहौल बुंदेलखंड में अधिकांश सीटों पे प्रभाव डाल रहा था।
नहीं, दलित और ठाकुर जो वोट है वो बड़ा निर्णायक है वहां पर ऐसा, और बाकी लोधी, कुर्मी और किरा।
हाँ, जिन जातियों की बात कर रहे थे, किरार समाज से भी प्रतिनिधित्व भारतीय जनता पार्टी ने बैलेंस करके रखा हुआ था।
ठाकुर जो है, ठाकुर ठाकुर मतदाताओं को बहुत अच्छा आकर्षित करके उनके भारतीय जनता पार्टी के संकल्प पत्रों में देखेंगे तो आप जातिगत समीकरणों की भी बहुत ज़्यादा चर्चा है।
ठीक है, ठाकुर बहुल होने के कारण दलित दलित वहां पर बसपा के साथ जाने की स्थिति बन सकती है और बाकी कुछ लोग, कुछ कुछ प्रत्याशी जो हैं जो बागी हुए उनसे भी असर पड़ सकता है, ऐसा मानते हैं आप?
हाँ। बसपा, देखिए बसपा की अगर बात करें, हाँ, बसपा की अगर हम बात करें तो मायावती जी का जो किरदार है वो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में अधिक जाता है।
बुंदेलखंड निर्णायक जगह है इस बार।
और इस समय इंडी गठबंधन जो आ, सारा अलायंस बना हुआ इंडी अलायंस, वो बहुत मजबूती के साथ मध्य प्रदेश चुनाव में नजर नहीं आया। अखिलेश यादव का सत्ता विरोधी बयान, हाँ,
वो तो डॉक्टर साहब आना भी आना भी नहीं था उनको, उनका अभी उनने बिल्कुल तय किया था इंडियन से कि हम नहीं आएंगे, उस पर तो बातचीत हम लोग नहीं करें।
पर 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 अखिलेश यादव का कांग्रेस के विरोध में एक बयान आया, जबकि सपा भी वहां पर मैदान में होती है, बसपा भी मैदान में है, गोंडवाना गणतंत्र पार्टी भी मैदान में। गोंडवाना गणतंत्र पार्टी कांग्रेस को फायदा देगी क्योंकि पिछले जब 18 महीने की सरकार थी तो उनके एक विधायक ने कांग्रेस को समर्थन दिया था।
बुंदेलखंड में आम आदमी पार्टी भी चुनाव लड़ी है, उनने कुछ 68 जगह चुनाव लड़ी, 100 सीट नहीं, उन्होंने ज्यादातर सीटें बिंद और खंडेल बुंदेलखंड में और
आम आदमी पार्टी, आम आदमी पार्टी तो बहुत सारी, हाँ बहुत नहीं, इंदौर में भी है आम आदमी पार्टी के, मालवा निमाड़ में भी है।
नहीं वो तो है, लेकिन वहां पर मजबूती से चुनाव लड़े हैं कुछ जगह पर।
पर आप आम आदमी पार्टी को, क्योंकि मध्य प्रदेश में त्रिशंकु की त्रिदलीय स्थिति बहुत कम बन पाती है, आम आदमी पार्टी का लगभग पूरे पूरे मध्य प्रदेश में देखा जाए तो सत्तर विधानसभा सीटों पर चुनाव लड़ी, अड़सठ या सत्तर विधान, हाँ, और रानी अग्रवाल जी का नेतृत्व रहा है।
वो तो ऐसे भी नहीं है, नहीं 68
पर चूंकि अरविंद केजरीवाल का इतना प्रभाव यहाँ पर मध्य प्रदेश में है भी नहीं, और जिस लोक लुभावन और मुफ्त की चीजों की बात अरविंद केजरीवाल करते हैं वो तो शिवराज सिंह चौहान पहले ही दे चुके हैं लाडली बहना के नाम पर, कांग्रेस के घोषणा पत्र में भी वो सब मौजूद है। तो अरविंद केजरीवाल या आम आदमी पार्टी बहुत निर्णायक भूमिका में नहीं रहेंगे, मैं तो दावे के साथ कुछ वोट,
नहीं, मैं वोट काटने की बात कर रहा हूं, वहां कांग्रेस की स्थिति ठीक हो सकती है क्या? आपने भारतीय जनता पार्टी की स्थिति को ठीक बताया।
हाँ, वहां पर भारतीय जनता पार्टी की स्थिति मजबूत होगी, कांग्रेस को वहां पे कोई लाभ नहीं मिलने वाला, जहां तक मेरा आकलन है।
ठीक है, हम समझते हैं इस बात को, आगे देखते हैं तीन तारीख को क्या होगा, दो दिन बाद है।
तीन तारीख हमारे सामने है,
मैं दूसरी आपसे बातचीत करूंगा, विंध और बघेलखंड को हम नहीं छोड़ सकते बातचीत में, क्योंकि वहां तीस सीटों पर बड़ी निर्णायक भूमिका रही है और वहां भी कैंडिडेटों की स्थिति भी बढ़िया रही है। अब मेरा ये वहां बागी तो मैदान में है,
वहां पर भी बागी मैदान में है, कांग्रेस के बहुत मजबूत नेता, कांग्रेस जो दिग्विजय सिंह के खास कहे जाने वाले शुक्ला जी, वो टूट कर निर्दलीय चुनाव मैदान में है, तो बागी वहां पर समीकरण जरूर बिगाड़ेंगे, पर उसका फायदा कांग्रेस को मिलेगा बिंद से कुछ हदों तक, क्योंकि जो आज मान लीजिए बागी भी जीत गए, जो कांग्रेस के ही पुराने नेता रहे तो वो आगे पीछे कहीं भी कांग्रेस को ही समर्थन करेंगे और कांग्रेस का साथ देंगे। ऐसी भी कोई कट्टर दुश्मनी नहीं है, क्योंकि अगर दुश्मनी होती तो दिग्विजय सिंह उनके समर्थन में इंदौर में नहीं बोलते। दिग्विजय सिंह ने उनके बहुत समर्थन में बात करी थी कि मुझे दुख है उनके जाने का, पर अब क्या ही कर सकते हैं, सबको तो टिकट नहीं मिल सकता, इतने लोग मैदान में रहते हैं। दो सौ तीस के लिए तीन हजार फॉर्म उनके पास मौजूद थे।
बिंद और बघेलखंड में बागी स्थिति ठीक बिगाड़ेंगे और उसमें कांग्रेस और भाजपा को, कांग्रेस को ज़्यादा।
कांग्रेस कांग्रेस को ज्यादा फायदा मिलेगा थोड़ा सा।
मैं एक बात और बड़ी महत्वपूर्ण क्षेत्र है जिसमें बात आपसे बहुत करना चाहता हूँ, चूँकि वहाँ शिवराज जी का बहुत ज़्यादा असर रहा है और मध्य में है, राजधानी उसमें आती है, भोपाल और नर्मदापुरम की 36 सीट है।
भोपाल।
ये इसलिए कि यहाँ पर बड़े दिग्गज चुनाव लड़ रहे हैं और बीच का सेंटर है, राजधानी का सेंटर है। इस पर आप बताएँ कि कैसा आपका आकलन है?
पर्टिकुलर भोपाल की बात करूं मैं, भोपाल से ही शुरू करते हैं तो भोपाल एक बाबू सिटी है। यहाँ निर्णायक जो है वो कर्मचारी अधिकारी ज़्यादा होते हैं। ओपीएस अगर वहाँ पर काम कर जाती है तो भारतीय जनता पार्टी को भोपाल से नुकसान होगा, और यदि ओपीएस के मामले में भारतीय जनता पार्टी समझौता दे देती है, दे चुकी हो अगर इन चुनावों के बीच में, नज़र तो नहीं आया, तो वहाँ के कर्मचारी समीकरण भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में कर सकते हैं। मुख्यतः वहाँ के जो मतदाता हैं वो, और दूसरा भोपाल पर्टिकुलर में मुस्लिम बाहुल्य होने के कारण वहाँ से कुछ सीटों पर कांग्रेस को हमेशा से फायदा मिलता आया है, पर भारतीय जनता पार्टी दूसरी सीटों से उन सब, वो जो गड्ढा है दूसरी जगहों से वो गड्ढा जो है वो कवर कर लेती है और हिंदुत्व को एकजुट करके वहाँ पर मैदान में आ जाती है। नर्मदापुरम हमेशा से ही भारतीय जनता पार्टी को फायदा देता रहा है, हम इससे इनकार नहीं कर सकते हैं। और हम कहें पूर्व पूर्व विधानसभा अध्यक्ष सीतारमण शर्मा जी की भी बात करें या और भी लोग जो हमें नर्मदापुरम संभाग से मिलते आ रहे हैं, वो सब भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में, उनके फेवर में ही काम करते रहे, उनके फेवर में इस समय बहुत माहौल बना हुआ है। तो नर्मदापुरम और भोपाल को देखा जाएगा तो वो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में इस समय साबित हो रहा है।
तो डॉक्टर साहब, आपने बड़े अलग तरीके से बड़े घुमा फिरा के बात की, भारतीय जनता पार्टी की ज़्यादातर सीटों को बता रहे हैं बातों में, उधर कांग्रेस की सीटों को भी बता रहे हैं, लेकिन
कुछ कांग्रेस में आ रही है। और सरकार की जो बात कर रहे हैं, अगर सरकार का जो सियासी ऊँट है वो बड़ा पसोपेश में, बम्पर वोटिंग जरूर हुई है, पिचहत्तर फीसदी से अधिक मतदान हुआ है। हाँ, और उसके बाद महिलाओं के प्रतिशत, मतदान के प्रतिशत वो सात प्रतिशत हुए हैं, बड़े हैं। ये सब आंकड़ों को अगर हम देखेंगे तो इस समय सरकार जो है वो जो भी दल बनाएगा वो 122 123 सीटों के आधार पर ही सरकार बनाएगा। ऐसा नहीं कह सकते कि कोई 140 150 सीट ले आएगा और वो आ, सरकार बना ले।
मीडिया में ये चर्चा है कि 12 से 13 सीटें बागी और इन सब के कारण बन रही हैं और दोनों पार्टियाँ उनको मनाने और तैयारी में लगी हैं कि कैसे उनको अपने साथ शामिल किया जाए, सरकार बनाई जाए। इस पर आपके क्या विचार हैं, क्या चर्चा है आप
ये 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 बिल्कुल आपका कहना सही है और दोनों राजनीतिक दलों को ये करना भी चाहिए, जिन उनके सर्वे सर्वाओं को ये करना भी चाहिए कि अगर हमें सरकार बनाने के लिए किसी का भी साथ चाहिए, हाँ आ, करना भी चाहिए।
करनी कर ही रहे हैं वो, तैयारी करी है उन्होंने, गणित बिठाया है।
ये ये चुनाव है और चुनावी समर में किसी भी चीज़ से को छोड़ा नहीं जाता। अगर कहीं कोई संभावना बनती है तो पूरे प्रदेश में ये भी बिल्कुल सही है कि 10 से 12 सीटों पर बा, बागी निर्णायक हो सकते हैं, तो उन निर्णायकों को अपने साथ में रखना आवश्यक भी है। गोंडवाना गणतंत्र पार्टी का भी एक आध विधायक बन सकता है, बसपा से या सपा से भी कोई निकल सकता
नहीं, सिंगरौली से आम आदमी पार्टी की जो प्रत्याशी हैं रानी अग्रवाल, उनकी स्थिति बड़ी मजबूत बताइए। सत्रह प्रत्याशी थे वहां पर, फिर भी स्थिति में दो बार तो केजरीवाल और मन महापौर रही है।
वो महापौर भी है, महापौर भी है।
पिछले चुनाव में जब विधानसभा लड़ी सात सौ वोटों से आ रही थी वो।
तो अगर वो निर्णायक बनती है तो एक आध विधायक आम आदमी पार्टी के खाते में आ सकता है। और बागी या अन्य दलों के राजनीति, अन्य राजनीतिक दलों के, अगर आम आदमी पार्टी का भी कोई विधायक आता है तो वो कांग्रेस को फायदा देगा, क्योंकि उनका केंद्र में इंडिया अलायंस है। भारतीय जनता पार्टी को उससे कोई लाभ नहीं होगा। अगर बसपा का कोई विधायक आता है तो उससे भारतीय जनता पार्टी को लाभ होगा, ये भी कटु सत्य है। सपा का कोई उम्मीदवार आता है तो वो निर्णय लेगा अखिलेश यादव, क्योंकि अखिलेश यादव इस वक्त मुखरता से कांग्रेस के विरोध में बोल रहे हैं पूरे देश भर में। तो अखिलेश यादव का कहीं मनमानस ऐसा भी हो कि भाजपा को साथ दे दे सरकार के बीच में, पर ऐसी संभावना नजर कम आती है।
हमने सियासी चर्चा में अभी जो चर्चा की है वो पूरे ग्वालियर चंबल पर हमने बात की, बुंदेलखंड पर बात की, बघेलखंड पर बात की, विंध्याचल पर बात की, पूरे मध्य प्रदेश की 200 सीट सीटों पर क्या आकलन होगा, हमने वरिष्ठ पत्रकार अर्पण जैन अविचल से अभी बहुत डिटेल में बातचीत की है। मैं सियासी चर्चा को यहाँ विराम देता हूँ और फिर मिलते हैं फिर चर्चा के लिए और अगली बार। नमस्कार।